नमस्कार आप देख रहे हैं जंगे अवद आपके साथ मैं हूँ शल्पे और बुलेटन में हम बात करेंगे कल जिस सरह से बीजेपी ने जब यूपी विधान सभा के बाहर प्रदर्शन किया और उस महाँ ही पर लाटी चार्ज हुआ और इसमें घायल हुए 115 कारे करताओं क का खून वियर्थ नहीं जाएगा और अगले कदम का एलान जल्द किया जाएगा केशर प्रसाद मौरे ने भी कहा कि अखिलेश सरकार ने इतनी सकती बलातकारियों पर दिखाई होती तो सूबे में आमन होता हजारों की संच्छा में कारकरता घायल हैं सैकड़ों कारकरताओं के हाथ पैर सर ये तोड़े गए फोड़े गए यहां खून की धारा बहाई गई और कारकरताओं पर जिस प्रकार से सरकार ने बल प्रयोग किया जिस प्रकार से दाना साही की जिस प्रकार से अत्याचार कि इस सरकार ने अगर अपरादियों, मापियाओं, ब्रादकारियों के खिलाब ये कारवाई की होती तो उत्तर प्रदेश के इतने बुरे हालात नहीं होते इस सरकार को एक भी पल इस पद पर बने रहने का अधिकार नहीं है अखलेश सियादो जी को अगर नैतिकता है, होम मिनिश्ट्री उनके पास है उनके निर्देश पर मेरे कारकरताओं पर लाठी चलाई गई है अगर यह सरकारी स्थीफा नहीं देती, तो भादपा बरखास करने की मान करती है और विवेक तिवारे हैं हमारे साथ इस खबर पर विवेक कानु निवस्था को लेकर ये प्रदर्शन था किया गया लेकिन कल किस तरह से कानु निवस्था ही वहाँ पर जो तस्वीर सामने आई वो ही सवालों के खेरे में है अब 115 लोगों के लिए से इसमें जारी की गए जो घायल किये हुए है उनके सिती कैसी है और साथे साथ अब बीजेपी द्वारा अगला कदम क्या होगा इस पर देखे अभी बहुत सारे लोग अस्पताल में एडमिच है इस बीच पुलिस में फेशो पुसाद मौरिया समेथ बीजेपी के तकरीमन एक दर्जन सांसरों विधायकों और तीन हजार अग्यात बहुं की खिलाफ अगले कदम की गोशना करेंगी आज चुपे चुप्ची है इसमें माना जा रहा है एक दो दिनों में बीजेपी इन अपने कारकाओं पर लाख चार सी खिलाफ भी कोई बड़ा अंदलन खड़ा करेंगी जी शुक्रिया विवेक पुरी जानकारी के लिए